next question question says a weight lifter lifts 300 kg from the ground to a height of 2 meter in 3 seconds सवाल यह कि average power generated by him क्या होएगा और हमारे को चार option दे रखे हैं simple सवाल है यहां पे गिन direct formula यूज का सकते हैं power जो होता है that will be work done divided by time taken और यहां पे work done को हम लिख सकते हैं mgh divided by t और यहां यहां पे अगर हम data रखते हैं तो अपनी final value आ जाएगी data आपने को दिया हुआ है 300 multiplied by G की value यहां पे data को देखके मैं कह सकता हूं कि 9.8 लेंगे चार option देखके भी हम G की value decide करते हैं so अगर तो 00 दे रखे होते हैं तो 10 ले लेते हैं अधर वैस 9.8 और इसको हमने यह हो गया 9.8 और 9.8 और इंटू टू तो इस विल भी नवर 960 वार्ट सो बेस डून दिस हम कह सकते हैं कि option नमबर डी 960 वार्ट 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 बार्ट और एर राण रखे हैं